नमस्कार, Drishti PCS के यूट्यूब चैनल पे आपका फिर से स्वागत है। मेरा नाम है संजू और जैसा कि आपको पता है कि हम लोग आज एमपीपीएससी 2022, ठीक है, जो अभी एमपीपीएससी होने वाला है, एक्चुअली ये 2022 का पेपर है, तो हम इस पे बातचीत करेंगे और इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे डिस्कशन करेंगे। तो प्रीवियस ईयर कौन सा होगा, इसके पिछले साल का 2021 का, ठीक है। तो यह आज पहला एपिसोड है जिसमें कि हम 10 से 12 प्रश्न को सॉल्व करेंगे, ठीक है। इसमें आपको मैथ्स के, रीजनिंग के और डिसीजन मेकिंग के क्वेश्चंस मिलेंगे, ठीक है। उसमें हम आपको बनाने का तरीका, ट्रिक, कॉन्सेप्ट और कितना जल्दी आप क्वेश्चन को अप्रोच कर पाते हैं उस पर हम लोग आज बातचीत करेंगे। तो जैसा कि पहले एपिसोड में हमने इसमें एमपीपीएससी में क्या डिस्कशन किया था कि CSAT का पेपर कैसा होता है, जिसको एमपी में जनरल एप्टीट्यूड टेस्ट के नाम से जाना जाता है, ठीक है ना। इसके अंदर क्या-क्या सेक्शन होता है, कैसे कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है ना, इस सब पे हम लोग बातचीत कर चुके थे, ठीक है। अब जो है मुद्दा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है आप लोगों को। जब आप इसको करेंगे या इस वीडियो को आप देखेंगे तो एक आपको आइडिया लगेगा कि कैसा कैसा क्वेश्चंस पूछा जाता है और इसको बनाने का तरीका क्या है, सही अप्रोच क्या है, सही रणनीति क्या है, ठीक है। तो मैं आपको एक पहले एक बात बता दूं कि इसमें आपको पता है कि 40% मार्क्स लाना है क्वालिफाई करने के लिए। 100 अंक का पेपर होता है, ठीक है, सॉरी सौ मा-, सौ क्वेश्चंस होते हैं, 200 अंक के पेपर होते हैं। एक क्वेश्चन 2 मार्क का होता है, ये आपको पता है, ठीक है। आपने सिलेबस अगर अच्छे से देखा होगा तो इसका क्या मतलब हुआ कि आपको 40 क्वेश्चंस सही करने हैं, ठीक है। अब 40 क्वेश्चन सही करने के लिए क्या होगा कि आपको कम से कम 50, 60, 70 प्रश्न आने चाहिए, ठीक है ना। और जिसमें कि अगर मान लेते 5-7 गलत भी हो गए तो आप सिक्योर जोन में रहेंगे, मतलब 40 क्वेश्चन तो एकदम सही होना है, अगर 39 भी हो गया तो आप फेल कर जाएंगे। तो देखा गया है कि मैथ्स, रीजनिंग और डिसीजन मेकिंग हम जिस पे बात करेंगे, इससे लगभग 32 से 33 प्रश्न पूछे गए हैं। तो अब आप सोच लीजिए कि अगर आप ये मतलब इस सीरीज को अगर आप अच्छे से देख लेते हैं तो आपका लगभग 30 से 35 नंबर जो है ना वो आपका सिक्योर हो जाएगा। बचा 5 से 10 क्वेश्चन, तो आप उसको इंग्लिश है ना, जो भी इसमें और भी सेक्शन है, कम्युनिकेशन है, इंटरपर्सनल स्किल्स है, ठीक है, वो सबको आप तैयार कर लेंगे तो आपका आराम से पेपर क्वालिफाई हो जाएगा। तो बिना देरी के हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे डिस्कशन करते हैं। टॉपिक रहेगा इसमें कौन-कौन सा, मैथ्स, ठीक है, रीजनिंग और डिसीजन मेकिंग, ठीक है, हम लोग इसी पे बात करेंगे, ठीक है। और आपको बता भी देंगे, जैसे भी क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे दिखेगा तो हम बता देंगे कि ये मैथ्स का है, रीजनिंग का है या डिसीजन मेकिंग का है, और मैथ्स में भी है तो वो कौन सा चैप्टर का है। तो चलिए पहले क्वेश्चन को देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, लगातार पांच विषम संख्याओं का औसत इकसठ है, उच्चतम संख्या एवं निम्नतम संख्या के बीच अंतर क्या है। तो जैसा कि क्वेश्चंस पढ़ने के बाद पता लग रहा है कि ये तो मैथ से है, ठीक है, उसके बाद पता लग रहा है ये एवरेज का है, मैथ्स में भी ये किस चैप्टर से है, तो एवरेज से है। तो चलिए इसको जल्दी से सॉल्व करते हैं। पहले आपको बेसिक बताते हैं इसका, ठीक है, कि इसमें क्या कह रहा है कि पांच विषम संख्याओं का औसत। तो मान लेते हैं यहाँ तो पता नहीं कि कहाँ से स्टार्ट हो रहा है विषम संख्या, तो मान लेते हैं कि पहला जो विषम संख्या है ना वो x रहा होगा, ठीक है ना, पहला फर्स्ट। अब एक बात बताइए, विषम संख्या कौन सी होती है, एक, तीन, पाँच, सात, जो दो से भाग ना लगे। तो मान लेते हैं कि पहला विषम संख्या x है, तो दूसरा कौन क्या होगा, x प्लस टू कह सकते हैं। अब आप पूछेंगे x प्लस टू क्यों, तो मान लेते हैं पहली विषम संख्या अगर वन है और दूसरी तीन है, तीसरी पांच है, तो देख रहे हैं सबके बीच में दो का अंतर है ना, इसलिए दूसरा संख्या हमेशा पहले से दो बड़ा होगा, यही हुआ ना, तो x प्लस टू। अगर तीसरी की बात करें तो x प्लस फोर, अगर चौथी विषम संख्या की बात करें तो x प्लस सिक्स, और अगर पांचवी विषम संख्या की बात करें तो ये क्या हो जाएगा, x प्लस एट, ठीक है। अब कह रहा है कि इसका औसत इकसठ है, तो आपको पता है औसत निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, सभी संख्याओं का योग बटे संख्याओं की संख्या। तो सभी संख्याओं का योग करेंगे तो क्या हो जाएगा, x plus x plus two, x plus four, x plus six और x प्लस एट, यही है ना। अब बटे पांच, क्योंकि पांच संख्या है, और बराबर एवरेज इकसठ। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, पांच एक्स प्लस आठ छः चौदह, चार अठारह, दो बीस, ठीक है ना, प्लस बीस इज इक्वल टू तीन सौ पाँच। फिर इसको सॉल्व करेंगे तो पाँच एक्स की वैल्यू आ जाएगी आपका दो सौ पचासी और x की वैल्यू हो जाएगी पाँच पच दो सौ पचासी को आप पाँच से डिवाइड करेंगे तो पाँच पच्चीस पच्चीस, तीन पाँच सते पैंतीस, मतलब संतावन। तो पहली संख्या संतावन, तो पहली संख्या मतलब निम्नतम आ गया होगा ना, क्योंकि x सबसे छोटा है, और सबसे बड़ी संख्या क्या है यहाँ पे, x प्लस आठ, तो संतावन प्लस आठ कितना हो गया, पैंसठ। ओके, x प्लस आठ पैंसठ। अब आपसे कह रहा है कि उच्चतम और निम्नतम के बीच अंतर बता दीजिए, तो पैंसठ में संतावन को घटा दीजिए, तो आपका उत्तर आ गया आठ। तो यही मेरा उत्तर हो गया, ठीक है। ये तो हुआ डिटेल एक्सप्लेनेशन बहुत आसान भाषा में। अगर हम ट्रिक की बात करें तो देखिए इसका सबसे अच्छा ट्रिक क्या है, इसको मिटा देते हैं, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे मुझे स्पेस चाहिए थोड़ा। ट्रिक की बात करें तो क्या है इसका ट्रिक, देखिए पांच संख्या ना, तो आप पांच लाइन ड्रॉ कर दें, ठीक है। अगर संख्या विषम, एक तो विषम संख्या है और इसका नंबर्स भी विषम में है, मतलब पांच है तो पांच विषम है ना, तो इसलिए अब इसमें क्या हो गया ना कि अगर लगातार दिया हो, लगातार, अगर देख रहे हैं यहाँ पे लगातार वर्ड यूज हो रहा होगा, हाँ लगातार, अगर लगातार होता है ना तो मेरे लिए ट्रिक बहुत आसान हो जाता है कि हर के बीच ना कुछ ना कुछ समान वेरिएशंस है। ऐसा नहीं कि एक पाँच है, एक संख्या बारह, एक संख्या चौदह, फिर अट्ठाईस हो गया, ऐसा नहीं है। यहाँ पे एक सीक्वेंस में बढ़ रहा है, विषम क्या एक सीक्वेंस में ही तो बढ़ता है, एक तीन पाँच सात नौ, तो इससे क्या होगा ना, मेरा काम आसान हो जाएगा। तो जो औसत होगा ना वो हमेशा याद रखिएगा बीच वाला संख्या होगा, रट लीजिए। अगर सात है तो तीन उधर छोड़ दीजिए, तीन इधर छोड़ दीजिए, बीच वाला जो संख्या होगा वो औसत होगा, ठीक है ना। अगर पाँच हो, सात हो, नौ हो, ये भी चीज विषम में होना चाहिए, तभी तो बीच वाला पकड़ा जाता है ना, सम में पकड़ा नहीं पाता, क्योंकि छः होगा तो तीन तीन, बीच में कुछ बचता नहीं, तो विषम में थोड़ा सा आसान हो जाता है मामला। अब एक बात बताइए, आपको पता है कि विषम संख्या के बीच दो का अंतर होता है, तो यहाँ इकसठ है तो यहाँ तिरसठ और यहाँ पैंसठ हो जाएगा, और यहाँ क्या हो जाएगा उनसठ और संतावन। तो देखिए ये निम्नतम है, ये उच्चतम है, डिफरेंस निकाल दीजिए, पैंसठ में गया संतावन, आठ, कितना आसान था। तो ये था डिटेल, जिसको समझना है डिटेल में समझ लीजिए, क्योंकि बेसिक भी पता होना चाहिए तभी आप ट्रिक सीख पाएंगे। और ये रहा ट्रिक, ठीक है ना, ये क्या है ट्रिक, क्योंकि आप लोग का डिमांड बहुत है कि ट्रिक में बताइए, तो चलिए ट्रिक में बता दिए, तो आंसर क्या हो गया आठ। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। ये क्वेश्चन रीजनिंग का है, सबसे पहले आपको बता दें, और रीजनिंग में भी ये है क्रिटिकल रीजनिंग का, जो एनालिटिकल वाला पोर्शन था ना, एनालिटिकल, ठीक है ना, एंड लॉजिकल रीजनिंग का क्वेश्चन है, ठीक है ना। इसमें आपको लॉजिक से बताना है, इसमें पेन पेपर का बहुत कम यूज है, मतलब ना के बराबर है, या ना ही समझ लीजिए, पढ़ना पड़ेगा इसको, समझना पड़ेगा। अजय एक बारह वर्ष का बालक है, मान लेते कोई लड़का है वो बारह वर्ष का है, वो अपने घर पर एक पालतू कुत्ता रखना चाहता है। आजकल लोग रखते हैं घर पे कुत्ता बिल्ली, है ना, पेट एनिमल। तो वो घर पे एक पालतू कुत्ता रखना चाहता है, परंतु उसके माता पिता ने कहा है कि पालतू कुत्ता उनके फ्लैट में खुश नहीं रहेगा। अब उनके माता पिता का कहना है कि जो कुत्ता है ना वो उसके फ्लैट में खुश नहीं रहेगा, ठीक है।
हालांकि उन्होंने अजय को एक पक्षी को पालने की अनुमति दे दी, तो उसके माता पिता ने कहा कि ऐसा करो तुम एक पक्षी पाल लो, कुछ भी हो, बर्ड है ना, तोता हो या कौवा हो, कबूतर हो, कुछ भी हो। तो इसका निश्चित तात्पर्य है कि आप देखिए यहां पे आपसे चार जो है ना उसका कंक्लूजन है एक तरह से कि क्या क्या संभावना हो सकता है, मतलब क्या क्या निष्कर्ष निकल सकता है इस वाले स्टेटमेंट से। ये जो सारा इतना लंबा चौड़ा कहानी था ना, इससे क्या क्या आप सोच सकते हैं, आपके आपका लॉजिक क्या कहता है इसमें। तो पहला है कि उसके माता पिता पक्षी को कुत्ते से ज्यादा पसंद करते हैं। देखिए आप इस बात को दावे के साथ नहीं कह सकते क्योंकि यहाँ पे पसंद और नापसंद की बात हो ही नहीं रही है। कभी भी अपने मन से ऐसा कुछ भी एज्यूम मत कर लेना कि हाँ इसलिए बोला होगा ना क्योंकि उसको कुत्ता पसंद नहीं होगा, ऐसा तो नहीं कहा है ना उसके माता पिता। वो बोला है कि कुत्ता को रहना पसंद नहीं होगा। यहाँ पे ध्यान दीजिए, पालतू कुत्ता उनके फ्लैट में खुश नहीं रहेगा, ना कि माता पिता के बारे में बात हो रही है, तो ये गलत है। दूसरा है अजय को पक्षी पसंद नहीं है। अब ये भी बात गलत है क्योंकि अजय ने ऐसा कहीं नहीं कहा है। अगर यहाँ के बाद लिखा होता कि हालांकि उन्होंने अजय को एक पक्षी को पालने की अनुमति दी है और अजय को पक्षी पसंद नहीं है, ऐसी बात तो नहीं है। एक सलाह दिया गया, उसके बाद उसका कोई रिस्पॉन्ड नहीं है, तो ये भी आप गलत, क्योंकि आप अपने मन से कुछ भी एज्यूम मत करना। क्वेश्चंस में जो स्टेटमेंट दिया है आप उसको पूरा ट्रू मानना और उसी के बेसिस पे उत्तर देने की कोशिश करना। तीसरा है अजय और उसके माता पिता फ्लैट में रहते हैं। देखिए यहाँ पे कह ही रहा है उनके फ्लैट, उनके फ्लैट मतलब ये लोग फ्लैट में रहते हैं, ये तो तय बात है और यही बात कह रहा है, तो इसको अभी हम सही मानते हैं। देखते हैं क्या चौथा स्टेटमेंट इससे भी ज्यादा मजबूत है क्या। उसके माता पिता पक्षी से ज्यादा कुत्ते को पसंद करते हैं। अब देखिए इसी का तो रिवर्स है, ये भी गलत बात है। पसंद और नापसंद की बात हो ही नहीं रही है व्यक्ति की। तो हम कह सकते हैं कि तीसरा जो मेरा कथन है ना बहुत अच्छे से लॉजिक वे में भी है, मतलब लॉजिकल भी है और सही भी है। तो मेरा उत्तर क्या हो जाएगा, सी। अब देखिए ये भी उसी तरह है, रीजनिंग के एनालिटिकल रीजनिंग का क्वेश्चन है। इसमें क्या है कि कुछ लोग होशियार होते हैं, मतलब कुछ व्यक्ति होशियार होते हैं, ठीक है ना, और कुछ होशियार लोग परिश्रमी होते हैं। याद रखिएगा यहाँ पे कुछ वर्ड लिखा है। देखिए इस सब चैप्टर में ना कुछ कुछ जो कीवर्ड्स है ना बहुत काम का होता है। कीवर्ड्स, अब बोलेंगे कीवर्ड्स क्या होता है, जैसे कुछ यहाँ कीवर्ड है केवल, सभी, ये सब बहुत काम का वर्ड होता है। इससे आपका ना आधा काम आसान हो जाता है, याद रखिएगा, ठीक है ना। और भी बहुत है, बताते रहेंगे।
अब देखिए पहला है सभी परिश्रमी लोग होशियार होते हैं। देखिए यहाँ पे सभी आ गया, यहाँ कुछ है, तो ये पहले ही गलत हो गया, क्योंकि कुछ से सभी में नहीं आ सकते, सभी में सभी से कुछ में जा सकते हैं, ठीक है ना। हम कहें कि कुछ लोग लाल पसंद करते हैं और फिर कह दे कि नहीं सभी लोग लाल पसंद करते हैं, तो देखिए गलत हो जाता है ना, कुछ में तो सभी हो ही नहीं सकता। अब सभी लोग लाल पसंद करते हैं उसके बाद कहे कि कुछ लोग लाल पसंद करते हैं तो हो सकता है, क्योंकि सभी में कुछ तो है, गलत। कुछ लोग होशियार और परिश्रमी होते हैं। अब देखिए कुछ लोग होशियार हैं और कुछ होशियार परिश्रमी है, तो कह सकते हैं कि कुछ लोग होशियार और परिश्रमी होते हैं, ये बात सही है। और देख लेते सभी होशियार, देखिए फिर सभी वर्ड आ गया ना, तो गलत कर दीजिए इसको, जैसे सभी आया एकदम गलत कर दीजिए बिना देखे। होशियार लोग समानते हैं, देखिए समानतः का मतलब क्या हो गया, जनरली, मतलब ये मोस्ट ऑफ the cases में माना जाएगा। समानतः का मतलब कहते हैं ना, समानतः लोग पसंद करते हैं, मतलब मान के चलिए लगभग, मतलब कह सकते हैं सब के सब, तो ये भी इस कीवर्ड्स के कारण ये गलत हो गया। तो एक ही मेरा उत्तर सही है, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना। तो इसको समानतः भी यहाँ जोड़ लीजिए, ये भी एक कीवर्ड की तरह काम करेगा आपका, समानतः, ठीक है ना, ये भी कीवर्ड्स है, ठीक है। जो भी कीवर्ड्स है आप इसको नोट कर लीजिएगा, बहुत काम देगा। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। ये हो गया, ठीक है। अगले रिक्त स्थान भरें। अब देखिए यहाँ पे एक टेबल में, ठीक है ना, कॉलम रो में दिया हुआ है, जिसमें कि आपको बताना है कि लुप्त संख्या क्या है। आठ छः चार छः है, दस पाँच छः ग्यारह है, उसके बाद आपका पंद्रह सात आठ सोलह है, और उसके बाद तेरह चार आठ और क्वेश्चन मार्क है। यहीं पे पूछा जा रहा है क्या होगा। तो देखिए आपको सबसे पहले ये बता दें कि आप इसको किसी भी तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, बस लॉजिक ये होना चाहिए कि जैसे आप फॉलो कर रहे हैं वो हर जगह फॉलो होना चाहिए। मैथ्स का रूल अप्लाई कर सकते हैं, रीजनिंग का लॉजिक अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक सबसे साधारण सा लॉजिक ये लगा कि आठ प्लस चार जोड़ते हैं तो बारह होता है और छः प्लस छः भी जोड़ते हैं तो बारह होता है। अब आगे देखते हैं फॉलो करता है क्या, तो दस प्लस छः सोलह, ग्यारह प्लस पाँच सोलह, जरूरी नहीं यहाँ बारह तो यहाँ सोलह, तो इसको फॉलो कर गया ना सोलह, ठीक। पंद्रह आठ तेईस, सोलह सात तेईस, ठीक है, तेरह आठ इक्कीस, ठीक है ना, जोड़ने के बाद इक्कीस बना, तो इस दोनों को भी जोड़ने के बाद इक्कीस बनना चाहिए, मतलब चार प्लस जोड़ने के बाद इक्कीस बनेगा, तो क्वेश्चन मार्क की वैल्यू कितनी हो जाएगी, इक्कीस माइनस चार बराबर सत्रह, मतलब सत्रह अगर होगा तो मेरा उत्तर सही हो जाएगा, सत्रह होगा तो मेरा क्या हो जाएगा, उत्तर सही हो जाएगा। तो आप इसको मानिए ये सत्रह जो है ये आपका सही उत्तर है, ठीक है, सत्रह क्या है मेरा सही उत्तर है।
ठीक है, अब इसमें देखिए आप कैसे भी कर सकते हैं, अगर इधर से हो रहा होगा तो इधर से भी करके चेक कर लेना, लेकिन यही लॉजिक है इसमें। अगले प्रश्न पे चलते हैं। यदि किसी सांकेतिक भाषा में ट्रेन को S P X E T लिखा जाता है तो उसी भाषा में पीपुल को क्या लिखा जाएगा? ठीक है ना, पीपल को क्या लिखा जाएगा? ये कोडिंग डिकोडिंग का प्रश्न है रीजनिंग से, कोडिंग डिकोडिंग, ठीक है ना, कोडिंग डिकोडिंग का प्रश्न है और रीजनिंग का क्वेश्चन है। अब इसमें कहा जा रहा है कि ट्रेन को S P X E T लिखा जाता है, तो सबसे पहले हम यहां लिखेंगे टी आर ए I N, इसको लिखा जाता है S P X E T. तो हम देखते हैं कैसे हुआ। तो देख रहे हैं टी जो एस बनाना कैसे बना, एक लेटर कम, आर पी बना दो लेटर कम, है ना, P Q R, A X बना तीन लेटर कम करने के बाद, आई ई बना चार लेटर कम करने के बाद, देखिए एफ जी एच आई और एन और टी के बीच यहां पे ये बढ़ गया, एन के बाद O P Q R S T छठवें नंबर, छह बढ़ने के बाद। तो अगला जो वर्ड है ना पीपल, वो भी इसी तरह आपका फॉलो करना चाहिए, P E O P L E. अब एक बात बताइए, जब आप इसको फॉलो कराएंगे पी से एक लेटर कम क्या होगा, ओ, ठीक है ना। अब देखिए किस किस ऑप्शन में ओ है, इस तीन ऑप्शन में, ये तो गलत हो गया। एलिमिनेशन मेथड बहुत काम करता है कोडिंग डिकोडिंग में। और सबसे पहले अब क्या है ना, एक लास्ट भी चले जाइए, ई के बाद छह letter F G H I J K, तो क्या होना चाहिए, ई के बाद चार लेटर और आगे बढ़ना है ना, N O P Q R S T, और यहां पे ई से चार लेटर आगे जाना है तो E F G H I J K, यहां पे के होना चाहिए, ठीक है। अब यहां पे देखिए के है क्या किसी में, तो किसी ऑप्शन में हालांकि लगता है कि टाइपिंग मिस्टेक हो गया, इसको देख लेंगे अभी। उसके बाद दो लेटर कम, तो ई से दो लेटर कम क्या होगा, सी, है ना। उसके बाद ओ से तीन लेटर कम क्या होगा, L, L M N O, है ना, एल एम एन ओ। उसके बाद है चार लेटर कम, मुझे लगता है ये कितने लेटर का, ये पाँच है और ये छः है, है ना। तो यहाँ पे आपका ये गड़बड़ हो गया कि यहाँ पे पाँच, यहाँ पे पाँच लेटर है, यहाँ पे छः है। तो आप एक बार ऐसा करेंगे, ई के बाद आप क्या करेंगे, एक दो तीन चार पाँच, अच्छा ठीक है ये तो छः सही है, अब यहाँ पे पीछे पांच तक जाना पड़ेगा, है ना, एल, और पी से आप कितना लेटर पीछे जाएंगे तो चार, तो पी से चार लेटर पीछे जाएंगे तो मेरे हिसाब से क्या हो जाएगा, एल ही होगा, L M N O P, तो यहाँ भी एल होगा। अब आप देखिए ओ सी एल एल कहाँ दिख रहा है, यहीं दिख रहा है, तो ओ सी एल एल तो मिल गया, लास्ट वाला तो यहाँ पे के हो जाएगा, ये टाइपिंग मिस्टेक हो सकता है। और इसके बाद देखिए यहाँ पे जी एच आई जे के एल है ना, पांच लेटर यहाँ जी हो जाएगा, तो यहाँ minus one minus two minus three minus four minus five और प्लस सिक्स, ठीक है ना। तो हम इसको सही उत्तर मानेंगे, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे पीछे जा रहा है तो यहाँ भी एक वर्ड पीछे ही जाएंगे लास्ट वाला। तो इस तरह से पीपुल का कोड हो जाएगा O C L L G K, ठीक है ना, इसको देख लीजिएगा थोड़ा सा। अब अगले प्रश्न पे चलते हैं। ये भी रीजनिंग का क्वेश्चन है, ठीक है ना, या हाँ ये भी रीजनिंग का क्वेश्चन है, ठीक है ना। आप इसको क्रिटिकल रीजनिंग में ही रखेंगे कि आप रेलवे स्टेशन पर सार्वजनिक घोषणा, ठीक है ना, जो वहां पे अनाउंस होता रहता है ना, एक घोषणा सुनते हैं, तो निम्नलिखित में कौन सी जानकारी की घोषणा सबसे अधिक संभावना है? वहां पे जो सबसे ज्यादा सुनने वाले, मतलब सुनने वाली घोषणा क्या हो सकती है? पहला है कि खोया और पाया गया जानकारी, हालांकि ये भी जान ये भी घोषणा होती रहती है, बट इसकी संभावना बहुत कम होती है, दिन भर में दो चार सामान खोया, ठीक है ना, ऐसा है। फ्रीक्वेंसी कम है, इसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, कम है, ठीक है। उसके बाद अगली ट्रेन का प्रस्थान आगमन की सूचना, ये तो समझो कि बस हर दो मिनट दस सेकंड बीस सेकंड पे होती रहती है, इसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा है। फ्रीक्वेंसी क्या है, बहुत ज्यादा है, ज्यादा नहीं बहुत ज्यादा है। रेलवे स्टेशन पे सहायता डेस्क के बारे में जानकारी, अब इसकी भी जानकारी, इसकी भी फ्रीक्वेंसी कम होती है, क्या है, इसकी भी फ्रीक्वेंसी क्या है, कम है। और आपकी ट्रेन की आरक्षण स्थिति, ये तो पता है आपको, ये लगभग ना के बराबर होता है, क्योंकि आरक्षण की स्थिति कहाँ बताया जाता है जानकारी, मतलब घोषणा में। तो इस तरह देखा गया कि सबसे ज्यादा दो, मतलब वहां पे जो अनाउंसमेंट होता है ना, यही होता है कि अगली ट्रेन इतने बजे आएगी, या ये ट्रेन इतने बजे से जाएगी, या इतनी लेट है, इतने डिले मतलब पहले है, इस तरह की घोषणा वहाँ ज़्यादा होती है। तो इसलिए सही उत्तर मेरा यही होगा। अब अगला एक क्वेश्चन है, ठीक है ना, ये डिसीजन मेकिंग का क्वेश्चन है, ठीक है ना। अब इसमें आपके डिसीजन को देखा जाएगा कि आप कितना अच्छा डिसीजन लेते हैं। आपका पड़ोसी एक अत्यंत प्रभावशाली व्यक्ति है, ठीक है, और आप अपने पड़ोसी के घर में श्रमिक के रूप में कार्यरत किसी बच्चे पर अत्याचारों के साक्षी होते हैं। अब क्या है कि आपका जो एक पड़ोसी है बहुत प्रभावशाली है, प्रभावशाली का मतलब बहुत मतलब उसका प्रभाव ज़्यादा है, बहुत बड़े लोग होंगे, मतलब पुलिस प्रशासन वगैरह में भी इसका बहुत ज़्यादा मतलब एक होता है ना इन्फ्लुएंस ज़्यादा होगा, लोग डरते होंगे उससे, तो आप क्या करेंगे, तो आपका क्या दायित्व होता है, आप उसमें क्या डिसीजन लेंगे, इस तरह के प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। आपका एक सोच देखा जाता है कि आप कितना बढ़िया डिसीजन ले पाते हैं, किस तरह के आपके सोच है, क्योंकि कल आपको अधिकारी बनाना है, तो यही सब तो काम आपको करना है आगे चल के, क्या गलत हो रहा है उसको कैसे टैकल करना है। तो पहला है कि अपने पड़ोसी के डर से कारण आप शांत रहेंगे। ऐसे लोगों को कभी भी अधिकारी बना पाएंगे आप? ऐसे ऐसे डिसीजन को सही माना जाएगा कि कहीं अत्याचार हो रहा आप चुप होके बैठ जाओ? हालांकि आज के डेट में लोग यही कर रहे होते हैं, कोई किसी के मामले में उतना नहीं पढ़ना चाहता, बट गलत है, जो गलत है सो गलत है, जो गलत है उसके खिलाफ आवाज तो उठाना चाहिए ना। तो ये डिसीजन आपका सही नहीं होगा, ठीक है, ये उत्तर तो कतई नहीं है। अब अगला देखते हैं, कुछ नहीं करेंगे, ये तो वही बात है, ये और इसमें अंतर क्या है, एक ही बात है ना दोनों लगभग, कि पड़ोसी के डर से आप शांत रहो या कुछ नहीं करेंगे। कुछ नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं आप डर रहे हो या आपको ज्यादा मतलब नहीं है। अब है अपने पड़ोसियों को बताएंगे कि बच्चे पर अत्याचार ना करें क्योंकि यह कानूनी तौर पर अपराध है। देखिए ये डिसीजन अच्छा माना जाएगा। तो हम क्या करते हैं ना, जब भी ऐसा क्वेश्चन आए ना तो चारों डिसीजन में जो सबसे अच्छा जो वहां पे डिसीजन आपको लग रहा हो ना, ठीक है, आप उसको फॉलो करना, ठीक है। हालांकि 3 नंबर भी सही डिसीजन है, गलत नहीं है कि आप जाके उसको समझाएंगे भाई ऐसा ना करो, अत्याचार करना जुर्म है या गलत है, बच्चे हैं, ठीक है, आप समझा रहे हैं अच्छी बात है, बट क्या वो मानेगा? नहीं मान सकता है। तो ऐसा कुछ डिसीजन लीजिए जिससे कि मामला ठीक हो जाए, मामला वहां पे शांत हो जाए। तो हम इसको अभी डाउट के केस में रखते हैं। चौथा अगर इससे बेटर होगा तो ठीक है ना, तो फिर इसी को चूज कर लेंगे। बच्चे को बचाने में मदद करने के लिए पुलिस और बाल कल्याण संगठनों को संगठनों को सूचित करेंगे। मुझे लगता है कि इससे बढ़िया कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। और ये लोग पुलिस हो या बाल कल्याण संगठन हो, ये तुरंत एक्शन लेंगे। सबसे ज्यादा तो ये एक्शन ले लेंगे क्योंकि आप बाल श्रम करा रहे हो, पुलिस इसलिए एक्शन लेंगी क्योंकि आप उस पर अत्याचार कर रहे हो। तो ये दोनों आपको मदद करेंगे और कहीं ना कहीं बच्चे पर अत्याचार होने से बच जाएगा। तो ये डिसीजन बहुत बेटर है, इससे तो लाख गुना अच्छा है। तो ये डाउट में ही रह गया और डाउट वाला डिसीजन नहीं लेना है। तो मेरा उत्तर हो गया डी। ये भी गलत, ये भी गलत और ये भी गलत। चलते हैं अगले क्वेश्चन में कि एक दर्जी के पास 37.5 मीटर कपड़ा है, ठीक है, और वह इस कपड़े के 1 मीटर से 8 टुकड़े बना सकता है। वह इस कपड़े के कुल कितने टुकड़े बना सकता है? देखिए ये मैथ्स का क्वेश्चन है और इसको आप मिसलेनियस में रख लें, मतलब जनरल मेंटल एबिलिटी टाइप का क्वेश्चन है, कहीं भी सूट कर जाता है ये, ठीक है ना, कहीं भी एडजस्ट हो जाएगा। मिसलेनियस में मान लेते हैं। अब एक दर्जी है, मान लेते हैं ये कपड़ा का टुकड़ा है 37.5 मीटर का, ठीक है ना, 37.5 मीटर का कपड़ा का टुकड़ा है।
एक मीटर कपड़े के टुकड़े में, ठीक है ना, आठ टुकड़ा बना सकता है, आठ टुकड़ा। तो देखिए इसमें बहुत आसान नहीं है। एक तो वही बात हो गई ना कि एक पेन का मूल्य पांच रुपए है तो दस पेन का मूल्य बता दीजिए, तो वही बात है, एक मीटर में आठ टुकड़ा तो साढ़े सैंतीस मीटर में कितना टुकड़ा, गुना कर दीजिए ना। एक मीटर में आठ टुकड़ा तो साढ़े सैंतीस मीटर में कितना टुकड़ा, साढ़े सैंतीस गुना आठ। जब आप इसको गुना करेंगे तो ये तीन सौ के बराबर, मतलब तीन सौ टुकड़ा जो है ना वो साढ़े सैंतीस मीटर से दर्जी बना लेगा, क्योंकि एक मीटर में वो आठ टुकड़ा कट करता है। ठीक है, ऐसे ही जोड़ लीजिए आप। तो ये बहुत आसान क्वेश्चन था, इसमें ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं थी। अब एक अगला क्वेश्चन है कि एक नियमित सप्ताह में पांच कार्य दिवस होते हैं, ठीक है, मतलब Monday to Saturday, sorry Monday to Friday ही कार्य होता है, ऐसा आप सोच लीजिए, ठीक है ना। सैटरडे संडे वर्किंग नहीं होगा, ऑफ होगा। और प्रत्येक दिन के लिए कामकाजी घंटे आठ होते हैं, और एक दिन में कितना कार्य कराया जाता है आपसे, आठ घंटा। एक आदमी को नियमित काम के लिए दो रुपये चालीस पैसे प्रति घंटे मिलते हैं, मतलब वो एक घंटा कार्य करता है ना तो दो रुपये चालीस पैसे कमा लेता है। और ओवर टाइम के लिए जब वो एक्स्ट्रा रुकता है आठ घंटे के बाद तो हर घंटे उसको तीन रुपये बीस पैसे मिलते हैं ओवर टाइम, क्योंकि भाई एक्स्ट्रा रुक रहा है तो थोड़ा सा अस्सी पैसे ज़्यादा मिल रहा है। यदि वह चार सप्ताह में कुल चार सौ बत्तीस रुपये कमाता है तो उसने कितने घंटे कार्य किया? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है ना, ये भी मिसलेनियस में रख सकते हैं मैथ्स में। तो अब एक बात बताइए, सबसे पहले ये सोचिए कि कार्य दिवस है पांच दिन का, ठीक है ना, मान लेते हैं पांच दिन का कार्य दिवस है। एक दिन में आठ घंटा काम होता है, तो एक दिन में आठ घंटा काम होता है तो पांच दिन में कितना घंटा काम कर रहे हैं आप? चालीस घंटे। क्लियर? पांच दिन में आपने कितना कार्य किया? चालीस घंटे। तो आपने कुल चार सप्ताह में, ये तो एक सप्ताह है, तो चार सप्ताह में आपने कितना कार्य कर लिया? एक दिन, एक सप्ताह में चालीस घंटा, तो चार सप्ताह में एक सौ साठ घंटा। ठीक है, एक सौ साठ घंटा आपने कार्य किया है वर्किंग आवर्स में। अगर आप एक सौ साठ घंटा कार्य किए हैं तो आपको कितना पैसा मिल गया? एक घंटे का आपको दो रुपये चालीस पैसे मिलता है, तो एक सौ साठ घंटा करने पे आपको कितना पैसा मिला? तो एक सौ साठ गुना दो दशमलव चालीस, इसको उड़ाएंगे तो जीरो जीरो कैंसिल, तो सोलह को चौबीस से गुना करेंगे तो सोलह चौके चौंसठ, छः, सोलह दूना बत्तीस और छः अड़तीस, मतलब आपको तीन सौ चौरासी रुपये मिलने चाहिए। कब? जब आप केवल वर्किंग डे में काम करके चले जाते। लेकिन आपको मिला है चार सौ बत्तीस रुपये, किस वजह से? क्योंकि आप कुछ ओवर टाइम वर्क किए हैं।
तो ओवर टाइम का पैसा कितना मिला, तो इसमें इसको घटा दीजिए, तो बारह में चार गया आठ, ठीक है ना, बारह में आठ गया चार, तो ये कट गया। मतलब अड़तालीस जो रुपया है ना वो आपको मिला है ओवर टाइम के लिए। और ओवर टाइम अगर अड़तालीस रुपये मिला है और एक घंटे में तीन रुपये बीस पैसे मिलता है, तो आपने कितना वर्क कर लिया, तो इसको घटा डिवाइड कर दीजिए। अड़तालीस में तीन रुपये बीस पैसे को अगर डिवाइड करते हैं ना तो ये कितना हो जाएगा, देखिए सोलह दूना दो से करेंगे तो सोलह, दो पंचे दस, सोलह तीन अड़तालीस, तीन पचे पंद्रह, मतलब आपने पंद्रह घंटे ओवर टाइम वर्क किए हैं, आप पंद्रह घंटे ओवर टाइम किए हैं और 160 घंटे आप अपना जो आपका रूटीन वर्क था उसने आपने किया है, तो कुल आपने कितने घंटे कार्य कर दिया, 160 प्लस 15, मतलब 175 घंटे आपने चार सप्ताह में कार्य किया है। तो आपका उत्तर हो जाएगा 175 घंटा। कितना साधारण सा प्रश्न था। लास्ट क्वेश्चन और बेहतरीन और अच्छा क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करते हैं कि ए एस्ट्रिक्स बी की वैल्यू है two A minus B plus A B, तो आपसे पूछा जा रहा है three asterisk five plus five asterisk three. अब एक बात बताइए, ए एस्ट्रिक्स बी मतलब two A minus three B, तो इसी को हम ए मान लें अभी थोड़ी देर के लिए और इसको बी मान लेते हैं। यहाँ पे ये ए है और यहाँ पे ये बी है। तो पहले बार जब अगर थ्री एस्ट्रिक्स फाइव को सॉल्व करें तो क्या हो जाएगा, टू ए, तो टू गुना थ्री माइनस थ्री गुना पाँच, ठीक है, और उसके बाद प्लस ए बी, तो तीन पचे पंद्रह, ये हो जाएगा। ओके, उसके बाद है प्लस का सिंबल, तो प्लस लगाइए, क्लियर है ना। और उसके बाद है फाइव एस्ट्रिक्स थ्री, तो फाइव अब यहाँ पे ए हो गया फाइव, तो क्या हो जाएगा पाँच गुना दो माइनस तीन गुना तीन अब प्लस पंद्रह, यही तो होगा ना। जब इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए दो गुना तीन छः, पाँच तिया पंद्रह और प्लस पंद्रह माइनस पंद्रह ये तो कैंसिल हो गया, तो छः माइनस, क्लियर, छः माइनस तो कुछ नहीं, छः यहाँ पे प्लस है ये तो खत्म हो गया जी। और उसके बाद पाँच दूना दस माइनस नौ और प्लस पंद्रह, जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए पंद्रह छः इक्कीस दस इकतीस, इकतीस में नौ घटा देंगे तो कितना हो जाएगा बाईस। तो मेरा उत्तर क्या हो जाएगा बाईस। बहुत आसान था, मतलब कैलकुलेशन था और कुछ नहीं था, इतना कुछ बहुत ज़्यादा इसको ये नहीं कहेंगे कि बहुत डिफिकल्ट था, मैंने बहुत ट्रिक से बताया, ऐसा कुछ नहीं है, बस जो ये डायरेक्शन दिया था इसको फॉलो कर लिया, कोई फॉर्मूला नहीं है, याद रखिएगा ये कोई फॉर्मूला नहीं है।
ये एक तरह से उसने डायरेक्शन बनाया है, ठीक है, ये कोई फॉर्मूला नहीं है, तो बस उसको फॉलो कर लेना था और आपने उत्तर निकाल लिया 22। तो इस तरह आज, हाँ ये अंतिम प्रश्न था, इस तरह आज हमने लगभग 12-13 क्वेश्चन कर लिए हैं, ठीक है ना। और आशा है कि आपको बहुत अच्छा लगा होगा सेशन, समझ में भी आया होगा। जहां कोई दिक्कत हो आप हमसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर क्वेश्चन पूछें, हम आपके कमेंट का हमेशा इंतजार करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और भी लोगों को फ़ायदा पहुंचाइए, खुद भी देखिए और लोगों को मतलब प्रेरित कीजिए कि इस चैनल को फॉलो करें और इसके वीडियो को देखें और अपनी तैयारी को शानदार बनाइए, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए आप अपनी तैयारी को करिए और जो भी डाउट हो आप हमसे कमेंट में ज़रूर पूछिए। तो आज के लिए धन्यवाद।